तो अब सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल में आज हम बात करने वाले ट्रेजेंटा फायू टैबलिट के बारे में ट्रेजेंटा फायू में लिना गलिप्तीन फायू एमजी कंटेंट है और इसके मार्केट पर लगबख 309 रुपए है तो चलो इसलिए में जानते ह इसके यूजेस, साइड इफेक्टर, सब कुछ फ़ेले जानते है दोस्तों ट्रेजेंटा फायू टैबलिट के यूजेस के बारे में ट्रेजेंटा फायू टैबलिट का इस्तमाल डाइब ट्रेजेंटा फायू टैबलिट का इलाज में किया जाता है ट्रेजेंटा फायू PPP4 inhibitor नामक दवाव के समोज से समंदित है यह भोजन के बाद आपके शरीर में उत्पादित होने वाले इंसुलिन की मातरा को बढ़ाने में मदद करता है और आपके शरीर को आपके रख्तर में बहुत आदिक ग्लुकोज छोड़ने से रोकता है इस तरही है आपके शरीर में बलड ग्लुकोज के स्तर को कम करता है आम तोर पर इसे दिन में एक बार लिया जाता है और इसके कुछ सामाने साइड इफेक्ट होते है बलड ग्लुकोज के लेवल को कम करना डायबिटीज को नियंतरित करने का प्रमुक हिस्सा है अगर आप इस तरहों को नियंतरित कर सकते है तो आपने आप में डायबिटीज के कारण होने वाली गंबिर जटिलतायों जैसे की किड्नी का नुक्सान, आखों का, हातों पैरों का नुक्सान, आधी जैसे जोखिमों की संभावना कम हो जाएगी डायबिटीज का उचित नियंतरन, हैदे रोगों और स्ट्रोक के जोखिम को भी कम कर सकता है इस दवा को नियमीत रूप से उचित आहर और व्यायम के साथ साथ लेना आपके लिए सामाने और सास्त जीवन जीने में मदद मिलती है निर्धारित आउजी तक इसका इस्तमाल जारी रखे तो जानते हैं दोस्तो ट्रिजन टाफ हायो टैबलीट के साथ इफिक के बारे में इस दवा से होने वाले अधिकान साथ इफिक में डॉक्टर की सलालीनी के ज़रुद नहीं पड़ती और नियमीत रूप से इसका सेवन करने से साइड इफिक आपने आप समाप्त हो जाते है अगर साइड इफिक बने रहते हैं लक्षन भिगणने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाली ट्रिजेंडा के सामाणे साइड इफिक खासी, उल्टी, डायरिया, दस, कब जैसे लक्षन शामिले दोस्तो ट्रिजेंडा फायो टैबलेट के डॉस से इसके बारे में इस दवा के डॉस और डॉस के टाइमिंग के लिए अपने डॉक्टर से सलाली इससे साबुद निगले, इससे ना ही चबाई, ना ही कुछले और ना ही तोड़े ट्रिजेंडा फायो टैबलेट को खाने के साथ या भुकेट भी ले सकते लेकिन बहितर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए तो ट्रिजेंडा फायो टैबलेट किस प्रकार काम करता है, ट्रिजेंडा फायो टैबलेट को यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में ट्रेजेंटा फायो टैबलेट को हर दिन एक नियमित समय पर लिया जाना चाहिए ताके आप इसे लेना न भूले अन्य डाबिटी दवाओ शरब के साथ इस्तमर होने पर अगर आप भोजन में देरी करते या मिस करते लो बलड सुगर लेवल का कारण बन सकता है गाड़ी चल लेकि ट्रेजेंटा फायो टैबलेट आप पर कैसा असर करता है अगर आप जोडों में दर्द कान उभोग करते या आप में पेट दर्द मीचली आना उल्टी जैसे लकशीन विकशित हो जाते तो आपने डॉक्टर को सुचित करे यह जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों अच्छी लगे होते यडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आन तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों जैहिन दोस्तों